Hello students, most welcome. Today I am going to discuss about the poster.
जो आपका जो सेक्शन बी है जिसको राइटिंग स्किल्स बोलते हैं, उसमें जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है वहाँ पर एक poster दिया जाएगा अथवा में नोटिस या एडवर्टाइज भी आ सकता है। जो poster होता है वो चार नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक poster दिया हुआ है, prepare a poster to urge the public toavoid plastics. Prepare का मतलब होता है तैयार कीजिए, अ poster एक poster तैयार कीजिए, टू अर्ज, अर्ज का मतलब होता है विनती करना, विनती कीजिए the public toavoid plastics, और पब्लिक को अवॉइड करना है प्लास्टिक्स। मतलब ये poster है किस बारे में बनाना है आपको, जो प्लास्टिक्स है plastic का इस्तेमाल ना करने के विषय में, मतलब plastic को अवॉइड करने के लिए कहना है इस poster के माध्यम से। अब poster आपका अट्रैक्टिव होना चाहिए, पहली चीज़ तो आपको ये ध्यान रखना है। इसके बाद में इस poster के अंदर जो हम फॉन्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब अक्षरों का की जो स्टाइल है वो आप अपने तरीके से डिज़ाइन दे सकते हैं कि कौन सा फॉन्ट आप इस्तेमाल करना चाहते हो, है ना। तो जो फॉन्ट का मतलब होता है अक्षरों का लिखने का तरीका, तो कौन से तरीके से आप अक्षर बनाना चाहते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद में poster बनाते समय हमें ये ध्यान रखना है कि poster के चारों तरफ बॉर्डर बनानी है और बॉर्डर में भी आपको डिज़ाइन इस्तेमाल करनी है। इसके बाद में poster बनाते समय ये आपको ध्यान रखना है कि जो सेंटेंस हम चूज़ कर रहे हैं उन सेंटेंस को इक्वल रखना है, बराबर रखना है। लेफ्ट साइड लिख सकते हो या फिर राइट साइड भी लिख सकते हो। जैसे हम वो सेंटेंस इस्तेमाल करते हैं उनके सामने आपको नंबरिंग भी कर सकते हो, आप चाहो तो नंबरिंग से भी लिख सकते हो या स्टार बना सकते हो या डॉट लगा सकते हो। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जो सेंटेंस आप चूज़ कर रहे हो उसके सामने आप डॉट लगा रहे हो, स्टार बना रहे हो या पॉइंट लिख रहे हो, ठीक है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। क्या कह रहा हूँ मैं, जो सेंटेंस आप लिखो उसको मतलब लेफ्ट साइड लिख सकते हैं, सेंटर में भी लिख सकते हैं या राइट साइड में भी हम उसको लिख सकते हैं। साथ में आप ये ध्यान रखें कि जो poster आप बनाओ वो एकदम अट्रैक्टिव होना चाहिए, है ना, इफेक्टिव होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो थॉट्स जो सेंटेंस आप लिख रहे हो वो काफ़ी कम लिखने वाले हैं, है ना। तो हमारा जो poster है वो काफ़ी अट्रैक्टिव और इफेक्टिव होना चाहिए। अट्रैक्टिव का मतलब होता है आकर्षक, देखने में अच्छा सुंदर होना चाहिए, है ना। और इफेक्टिव का मतलब होता है प्रभावकारी। जैसे वैल्यूअर आपकी कॉपी चेक करता है तो उसकी नज़र आपके poster के ऊपर एकदम रुक जाना चाहिए, है ना। समझ लीजिए अगर वैल्यूअर की नज़र poster के ऊपर रुक जाती है तो समझ लेना आपका जो poster है ना वो इफेक्टिव है और अट्रैक्टिव है। जितना ज़्यादा इफेक्टिव और जितना ज़्यादा अट्रैक्टिव बनेगा poster उतने ज़्यादा आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। ठीक, तो यहाँ पर हम इस plastic वाले poster के बारे में बात करते हैं। पर आप poster, एक poster तैयार कीजिए टू अर्ज, जिसमें विनती करना है द पब्लिक, पब्लिक से टू अवॉइड प्लास्टिक्स, कि वह plastic को अवॉइड करे, मतलब plastic का उपयोग करने से बचे। यहाँ पर सबसे ऊपर हमने लिखा है say no to plastic, plastic को ना कहो। इसके बाद में यहाँ पर कुछ हमने पॉइंट इस्तेमाल किए हैं, जैसे
फर्स्ट पॉइंट दिया हुआ है नॉन बायोडिग्रेडेबल। इसका मतलब होता है ऐसी चीज़ें जो सड़नशील नहीं होती है और plastic एक ऐसी चीज़ है जो कभी सड़ती नहीं है।
दूसरा कारण है बर्निंग कोजेज एयर पोल्यूशन, मतलब बर्निंग का मतलब होता है जलने पर, कोज एयर पोल्यूशन मतलब होता है वायु प्रदूषण। जलने पर ये क्या फैलाती है, वायु प्रदूषण फैलाती है। मतलब जो plastic होती है जलने पर वायु प्रदूषण फैलाती है, मतलब इससे वायु प्रदूषण होता है। तीसरा पॉइंट दिया है डंपिंग पॉलीबैग्स पोल्यूट एनवायरनमेंट है। जो डंपिंग पॉलीबैग्स होते हैं, जो पॉलीबैग्स हम इस्तेमाल करते हैं, कौन से, जैसे हम बाजार में जाते सामान खरीदते हैं तो हमें पॉलीबैग्स में सामान दे देते हैं, तो वो जो डंपिंग पॉलीबैग्स है वो पोल्यूट एनवायरनमेंट, ये पर्यावरण को पोल्यूट करते हैं, प्रदूषित करते हैं। फोर्थ पॉइंट दिया है toxic chemical cause lungs cancer. एक केमिकल है जिसका नाम है टॉक्सिक, जो टॉक्सिक केमिकल होता है, ये toxic chemical cause lung cancer. Lung cancer का मतलब होता है फेफड़ों का कैंसर। टॉक्सिक केमिकल के द्वारा फेफड़े का कैंसर होता है। इंस्टीड यूज, इसकी बजाय आपको यूज करना है, क्या यूज करना है, पेपर बैग्स यूज करने हैं, जूट बैग्स यूज करने हैं, क्लोथ बैग्स यूज करने हैं। हमने राइट साइड में एक बैग बनाया है, उसके ऊपर लिखा है protect the environment stay healthy. इसका मतलब होता है प्रोटेक्ट द एनवायरनमेंट, प्रोटेक्ट मतलब रक्षा करो, एनवायरनमेंट यानी पर्यावरण की, पर्यावरण की रक्षा करो, स्टे हेल्दी और हेल्दी रहो, मतलब स्वस्थ रहो। नीचे लिखा है issued in public interest by environment club Indore MP, मतलब ये किसके द्वारा इशू किया गया है ये poster, एनवायरनमेंट क्लब इंदौर के द्वारा, ठीक है।